Hello friends, again welcome back on my YouTube channel RANJU CLASSES OF ENGLISH LITERATURE. Friends, आज हम एक शॉर्ट स्टोरी को डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका टाइटल है Once Upon a Time by Nadine Gordimer। ठीक है, जैसा कि आप सभी को पता ही है कि मैं किसी वर्क को शुरू करने से पहले या किसी पोइट्री को, किसी ड्रामा को शुरू करने से पहले हम उसके पोइट या राइटर के बारे में जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस स्टोरी के जो राइटर हैं वो हैं Nadine Gordimer। ठीक है, Nadine Gordimer एक साउथ अफ्रीकन राइटर रही हैं और इनका जन्म 20 नवंबर 1923 को साउथ अफ्रीका में हुआ था। एजुकेटेड हुई थी ये कैथोलिक कॉन्वेंट स्कूल से। नोटेबल वर्क्स की अगर हम बात करें तो इनके जो मेजर वर्क्स हैं वो the Conservationist, the Conservationist, Burgher's Daughter and July's People हैं। ठीक है, और इनको अवार्ड्स भी मिल चुके हैं, मतलब अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया जा चुके हैं, ऑनर किया जा चुका है। जैसे इन्हें एक बुकर प्राइज़ मिला है 1974 में and Nobel Prize in literature 1991 में इन्हें मिला था। ठीक है, इनकी डेथ हो जाती है 13 जुलाई 2014 को एट द एज ऑफ 90, मतलब जब ये सो रही होती हैं तब इनकी डेथ हो जाती है। तो चलिए शॉर्ट स्टोरी शुरू करते हैं। एक्चुअली इस स्टोरी की शुरुआत कुछ ऐसे होती है कि किसी ने नरेटर से कहा, यानी नरेटर यानी कि जो हमारे राइटर हैं उनसे कहा कि आपको शॉर्ट स्टोरी लिखनी चाहिए, बच्चों के लिए खासकर लिखनी चाहिए। और नरेटर ने क्या कहा कि वह बच्चों के लिए शॉर्ट स्टोरीज नहीं लिखती। तो फिर पत्र लेखक जो था, जो उन्हें ऑफ़र कर रहा था लिखने के लिए, वो कहता है कि उन्होंने ना किसी नॉवलिस्ट को यह कहते हुए सुना था, यानी कि जो उपन्यासकार होते हैं उन्हें यह कहते हुए सुना था कि राइटर्स को कम से कम एक शॉर्ट स्टोरी ज़रूर लिखनी चाहिए बच्चों के लिए। तो वो तो मना कर रही थी, ठीक है, रिजेक्ट कर देती है उनका प्रपोज़ल। तो फिर वो क्यों करती हैं, क्योंकि वो ये सोचती थी कि जो ये चिल्ड्रंस वगैरह की स्टोरीज़ अगर ये लिखेगी तो वो इतनी पॉपुलैरिटी गेन नहीं करेगी, इससे अच्छा वो कुछ और वर्क लिखे। वो उन्हें बच्चों की स्टोरीज़ वगैरह लिखना पसंद नहीं था। तब आगे हमारी जो स्टोरी कैसे बढ़ती है, तब नरेटर का ये पिछली रात को ना याद करती है, सडनली ना उसको आधी रात में कैसे वो उसकी नींद खुल जाती है और फुट स्टेप्स की क्रीकिंग सी साउंड उसको सुनाई देती है। क्रीकिंग मीन्स हम बोल सकते हैं कर्कश सी इसको साउंड, एक आवाज़ सुनाई देती है और उसे ऐसा लगने लगता है कि वो फुट स्टेप्स जो है उसके कमरे की तरफ आ रही हैं और वह बहुत ही ज़्यादा डर जाती है और वो सोचती है कि उसके पास तो कोई गन भी नहीं है अपने सेल्फ डिफेंस के लिए। और फिर वो, वह बहुत ही ज़्यादा मतलब इनसिक्योर सा फील करने लगती है और वो अ, मतलब और उसके नेबरहुड में ना क्राइम्स आजकल ज़्यादा हो रहे हैं, मतलब अपराध वगैरह जैसे ज़्यादा हो रहे हैं, चोरी डकैती वगैरह ज़्यादा हो रही हैं, तो उसे और भी ज़्यादा डर लगने लगता है। लेकिन कुछ टाइम बाद नरेटर को ना रियलाइज़ होता है, आफ्टर सम टाइम जब ये बात सोच रही होती है उसके बाद उसे रियलाइज़ होता है कि ये जो क्रीकिंग सी साउंड आ रही है ना, ये किसी इंट्रूडर की नहीं है, मीन्स किसी घुसपैठिए की नहीं है, बल्कि उसके घर की नींव जो बनी हुई है ना, नींव से नीचे हज़ारों मील यानी कि थाउजेंड्स माइल माइल्स एक माइंस है। माइंस मीन्स होता है कोयले की खदान वगैरह है जैसे, ठीक है, उनकी एक श्रृंखला सी बनी हुई है। तो जैसे ही कोयले वगैरह की जो खदानें होती है उसकी बात हो रही है, ठीक है। और कई बार माइंस जो होती है, माइंस मीन्स होता है जो खदान वगैरह है वो इतनी खोखली हो जाती है कि उसकी दीवारें ना गिर जाती हैं, जिससे जो है नरेटर का जो घर है वो थोड़ा सा हिल गया है, वो हिल जाता है, इसी वजह से वो साउंड जो है शायद आ रही है, ठीक है। तो फिर वो थोड़ा सा रिलैक्स फील होती है, इसलिए वो एक अजीब सी साउंड आ रही है, ठीक है। तो नरेटर को अब नींद भी नहीं आ रही है, ठीक है। अब वो सोच रही थी एक्चुअल में उसके फुटस्टेप्स की उसे आवाज़ सुनाई देती है, बट एक्चुअल में फुटस्टेप्स की आवाज़ नहीं होती है। वो हंड्रेड माइल्स नीचे जो है कोयले की खदान वगैरह है, तो उनकी जब दीवारें गिर जाती है, खोखली सी हुई हुई है दीवारें, तो शायद ये उसकी आवाज़ है। वो अपने आप को ऐसे कहती है, उसे लगता है कि हाँ ये हो सकता है। फिर अब उसको नींद भी नहीं आ रही है ना, अब तो वो जाग रही है। अब सोचते हैं तो जैसे हम कुछ भी सोचते रहते हैं तो एकदम से नींद कैसे आ सकती है, तो उसे तो नींद आ ही नहीं रही है। ओबियसली जब नींद ही नहीं आ रही है तो वो कैसे सोच सकती है, फिर सो ही नहीं रही है तो वो क्या करती है खुद को आ, मतलब और मतलब उसे ना बहुत अजीब सा लगने लगता है, अजीब सा सोचने लगती है, तो बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही है। तो वो क्या करती है, जब नरेटर को नींद नहीं आ रही होती है तो वो खुद को जो है ना एक बेड टाइम स्टोरी, मतलब खुद को सुलाने के लिए ना एक स्टोरी सुनाना शुरू करती है खुद को। तो यहाँ से हमारी जो है अब एक्चुअल स्टोरी की शुरुआत होती है, ठीक है। अब ये जो स्टोरी कैसे शुरू होती है, इस स्टोरी में जो है एक आ, मतलब मैन है, ठीक है, एक वुमन है, ठीक है, और मतलब हैप्पीली मैरिड कपल्स हैं ये, ठीक है। और इनका एक छोटा सा लड़का है, और उस लड़के जो है ए, मतलब उस लड़के को कैट पसंद है, इन्होंने कैट को भी पाल रखा है, ठीक है। बिल्ली रख रखी है छोटे बच्चे ने, क्योंकि वो इसके साथ खेलता वगैरह है ज़्यादा, ठीक है, तो वो रख रखी है उन्होंने अपने पास। और फैमिली में और कौन कौन है, एक ट्रस्ट वर्दी हाउस मेड है, ठीक है, और एक स्किल्ड गार्डनर है, ठीक है, एक माली है। और मतलब ये जो फैमिली है ना बहुत अच्छे से खुशी से रह रही हैं, और ये एक रिच फैमिली है, मीन्स इनके पास सब कुछ है। इन्होंने सभी प्रकार की जो है, हम कह सकते हैं सभी तरह की जो इन्होंने पॉलिसीज़, बीमा पॉलिसीज़ जो है इन्होंने बनवा रखी हैं, ठीक है, करवा रखी हैं। और इनकी फैमिली पूरी तरह से फ्लड मीन्स यानी कि बाढ़ वगैरह जैसी चीज़ों से पूरी तरह से ना सिक्योर है। मतलब इन्होंने अपने घर को ऐसे बना रखा है कि ना तो उनके घर में बाढ़ आ सकती है, ना कहीं से आग लग सकती है, ठीक है, मतलब सारे चीज़ हैं अच्छे से। बट इनके जो वाइफ है ना, हस्बैंड वाइफ है, ठीक है, मैंने कहा था ना हैप्पीली मैरिड कपल्स हैं, तो इनकी जो वाइफ होती है वो बहुत ही ज़्यादा चिंतित रहती है, मतलब बहुत ही ज़्यादा वरीड रहती है अपनी फैमिली की सिक्योरिटी को लेकर ज़्यादातर, ठीक है। और तो अपनी पत्नी को जो है मतलब अपनी वाइफ को कंफर्ट करने के लिए आ, मतलब उसकी वाइफ चाहती है कि मतलब इनका घर जो है पूरी तरह से चोर उचक्कों से दूर रहे, मतलब बचा रहे, कोई इनके घर में ऐसे एंट्री ना कर पाए, ठीक है।
मतलब वैसे फ्लड वगैरह से इनका कमरा पूरी तरह से सुरक्षित है, इनका हाउस पूरी तरह से सुरक्षित है, बट ये क्योंकि आजकल उनके पड़ोस में चोरियाँ वगैरह ज़्यादा हो रही हैं, ठीक है, डकैती वगैरह ज़्यादा हो रही है, इंट्रूडर्स ज़्यादा घूम रहे हैं, ठीक है, तो उससे सुरक्षित रखना चाहते हैं अपने घर को। तो अपनी वाइफ को, अपनी वाइफ को इतना मतलब इनसिक्योर फील करता हुआ देख कर जो है वो हस्बैंड जो है उसकी वो मतलब उसको कंफर्ट करता है, उसको दिलासा देता है कि वो ना अपने घर के सामने क्या लगवाएगा, एक इलेक्ट्रॉनिक गेट लगवाएगा, ठीक है, और उस पर जो है एक अलार्म सिस्टम भी जो है फिट करवाएगा, ठीक है, अलार्म सिस्टम भी उस पर फिट करवाएँगे। और एक छो मतलब अलार्म सिस्टम फिट करवाते हैं और छोटा सा लड़का जो है ना, मतलब उन्होंने ना उस अलार्म सिस्टम में ना एक स्पीकर सा लगवाया है, ठीक है, और वो छोटा लड़का जो है उस स्पीकर या हम कह सकते हैं अलार्म सिस्टम से क्या हो जाता है, मेस्मराइज्ड हो जाता है, मतलब मंत्रमुग्ध हो जाता है, उसे वो सिस्टम अच्छा लगने लगता है, कहीं से जैसे आवाज़ आती है अलार्म में से वैसे टाइप का, ठीक है। और ये स्पीकर बेसिकली क्या काम करता है, अ, मतलब ये स्पीकर जो है अलार्म जो क्या अलाउ करता है विजिटर्स को कम्युनिकेट करने के लिए, यानी घर के अंदर के लोगों से वे कम्युनिकेट कर सकते हैं विजिटर्स जो गेट के बाहर खड़े हैं, ठीक है। वो अलार्म सिस्टम उन्होंने गेट पर लगवा दिया है, तो ताकि जब कोई भी कोई गेस्ट वगैरह या कोई विजिटर्स आता है तो वो उनसे अंदर वाले व्यक्ति से कम्फ मतलब कम्युनिकेट कर सकते हैं, पता चल जाए कि कौन है, ठीक है। और इनके जो फ्रेंड्स हैं, यानी कि जो हस्बैंड के जो फ्रेंड्स हैं, वो उसको क्या बोलते हैं, वॉकी टॉकी के नाम से इसको जो है, ये जो अलार्म सिस्टम है इसको वॉकी टॉकी के नाम से जो है संबोधित करते हैं, ठीक है। और अब क्या होता है, अब जो है ना शहर में ना चोरी होने लगती है, ठीक है। चोरी होती है मतलब कपल्स के दरवाजे और खिड़कियों पर भी सिक्योरिटी बार्स के साथ साथ अलार्म सिस्टम फिट करवाए जाते हैं। जब चोरी होने लग रही है तो वो सोचते हैं कि अब तो खिड़की दरवाज़ों पर भी अलार्म सिस्टम फिट करवाना चाहिए, ठीक है। मतलब बहुत ही ज़्यादा सिक्योर हो रहे हैं अपने आप को, घर को ऐसे मतलब बचाने की कोशिश करें कि कोई ना आ सके बस अंदर से, ठीक है। अलार्म सिस्टम फिट करवाते हैं, खिड़की की तरफ अलार्म सिस्टम फिट करवाते हैं, सिक्योरिटी बार्स तो लगे ही हुए हैं वहाँ पर, ठीक है। सिक्योरिटी बार्स तो है बट अलार्म सिस्टम नहीं था तो अलार्म सिस्टम भी फिट करवा देते हैं। और क्या होता है, मैंने कहा था ना इनके घर पे एक कैट है, ठीक है, जो छोटा लड़का उसके कैट के साथ खेलता है, तो वो क्या होता है, वो कैट जो है ना, यानी वो जो बिल्ली है ना, वो कभी कभी जो है ना अलार्म सिस्टम को ना बंद कर देती है, ठीक है, बंद कर देती है। और इनके घर में एक बिल्ली भी है, ठीक है, और वो क्या करती है कि अलार्म सिस्टम को बंद कर देती है। और अब क्या होता है, और चोरी करने वाले ना तभी आते हैं जब अलार्म सिस्टम बज रहा होता है, जब बंद होता है वो तब नहीं आते, जब अलार्म सिस्टम बज रहा होता है ना तो वो तब आते हैं चोरी करने के लिए, ठीक है, ताकि उनके आने और जाने की जो आवाज़ है वो किसी को भी सुनाई ना दे। ऑब्वियसली जब अलार्म सिस्टम बजेगा तो इतनी साउंड क्रिएट करेगा कि अगर कोई आया गया तो उसका ज़्यादा पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो चोरी करने वाले भी तब आते हैं जब अलार्म सिस्टम बज रहा होता है, ठीक है। और फिर क्या होता है, वहाँ उनके आस पड़ोस में जैसे ब्लैक पीपल जो है ना काम की तलाश करने लगते हैं, ठीक है, वो मतलब शहर में काम ढूंढ रहे होते हैं और महिलाएँ जो हैं घर की उन्हें खाना भेजना चाहती हैं, लेकिन महिलाओं के जो हस्बैंड होते हैं यानी कि वुमेंस के जो हस्बैंड्स वगैरह हैं, ठीक है, वो उन्हें बाहर जाने से रोकते हैं, ठीक है, क्योंकि बाहर के लोग जो है मतलब क्रिमिनल्स हैं ऐसा सोचते हैं, क्योंकि अपराध वगैरह ज़्यादा हो रहे हैं, क्राइम्स वगैरह ज़्यादा हो रहे हैं, इसलिए वो अपने घर को सिक्योर करना चाह रही हैं, ठीक है। फैमिली दीवार को फिर क्या करती है, ऊँचा करने का मतलब ऊँचा करवाने का जो है डिसाइड करते हैं, ठीक है, फ़ैसला ले लेते हैं, क्योंकि दिन रात मोहल्ले में ना डकैती बहुत ज़्यादा हो रही होती है, ठीक है। उसके बाद फिर हमारे पास क्या होता है इसमें, डकैती बहुत ज़्यादा हो रही है और मतलब वो अपने घर को पूरी तरह से जो है सेफ़ करवाना चाहते हैं। और एक दिन क्या होता है, छोटे लड़के की जो बिल्ली होती है ना, मैंने कहा था ना बिल्ली के साथ वो ज़्यादा खेलना पसंद करता है, तो छोटे लड़के की जो बिल्ली होती है वो घर की दीवार पर चढ़ती है। ये सब जो है हस्बैंड एंड वाइफ देख लेते हैं, ठीक है, तो उन्हें लगता है कि ये तो गलत बात है, ऐसे तो बिल्ली चढ़ रही है, ऐसे कुछ हो सकता है। तो फिर वो क्या करते हैं, सिक्योरिटी सिस्टम्स लगाने का, वॉल्स पर भी सिक्योरिटी सिस्टम, गेट पर लगवा लिया उन्होंने अलार्म सिस्टम, ठीक है, गेट को सिक्योर करवा लिया, मतलब गेट पर अलार्म सिस्टम, खिड़कियों पर अलार्म सिस्टम, वॉल्स रह गई भैया। अब वॉल्स पर भी सिक्योरिटी सिस्टम लगाने का जो है ये डिसाइड कर लेते हैं। अब क्या होता है, तो वो बहुत ही थ्रेटनिंग सिक्योरिटी सिस्टम लगवाने का डिसाइड करते हैं। थ्रेटनिंग मतलब इतना ही भयानक जो है वो सिस्टम लगवाने का डिसाइड करते हैं, रेज़र ब्लेड्स लगवाने का वो डिसाइड करते हैं वॉल्स पर, ताकि कोई भी उचक्का चोर इंट्रूडर यानी कि कोई घुसपैठिया अंदर ना घुस सके। जैसे ही वो घुसने का प्रयास करेगा, कोशिश करेगा, ख़त्म, मतलब उसकी जो स्किन है पूरी तरह से कट जाएगी, पूरी तरह से ब्लड निकलना शुरू हो जाएगा बिल्कुल। रेज़र ब्लेड्स लगवाते हैं दीवार पर, और कोई भी इंट्रूडर दीवार पर चढ़ने की कोशिश करेगा तो उसके टुकड़े टुकड़े कर देगी वो जो रेज़र ब्लेड है, ठीक है। अब क्या होता है, जो वुमेन है वह ना अपने बेटे को ना स्लीपिंग ब्यूटी की कहानी सुना रही होती है, ठीक है, जिसमें एक ब्रेव प्रिंस जो है स्लीपिंग ब्यूटी को बचाने के लिए मतलब किस तरह से जो है मतलब जैसे हम बोल सकते हैं कि ये रेज़र ब्लेड्स वगैरह को मतलब अ, कैसे बचाने की कोशिश करता है, रेज़र ब्लेड्स के ऊपर से वो टाप जाता है, मतलब कूद जाता है और फिर मतलब उसे बचाने की कोशिश करता है। डेंस थिकेट ऑफ थ्रोन्स लगवाते हैं, यानी कि कांटों के घने रास्तों में से मतलब वो लगवाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, वो ब्लेड्स लगवाने की कोशिश करते हैं। स्लीपिंग ब्यूटी में ऐसा होता है कि वो जो वुमेन है वो अपने बेटे को जो है स्लीपिंग ब्यूटी की कहानी सुना रही होती है, ठीक है, एक ब्रेव प्रिंस होता है वो कैसे स्लीपिंग ब्यूटी को उन रेजर ब्लेड से बचा लेता है, ठीक है।
तो अब क्या होता है, लड़का अगले दिन यही करने की कोशिश करता है, बिल्कुल जो उसे कहानी बताई थी ना फेयरी टेल्स जो उसकी वो वुमन सुना रही थी उस बच्चे को, ठीक है? तो वो लड़का भी बिल्कुल ऐसे ही प्रिटेंड करने की कोशिश करता है कि जैसे वो एक राजकुमार है, ठीक है? वो एक प्रिंस है और वो भी फैसला करता है कि वो भी एक स्लीपिंग ब्यूटी को बचाएगा। मतलब उस पर जो उन्होंने घर की वॉल्स के ऊपर रेज़र ब्लेड्स लगवा रखी थी, ठीक है? तो वो भी बिल्कुल उसी की तरह ट्राई करने की कोशिश करता है कि वो भी एक जो है ब्रेव प्रिंस है। तो फिर क्या होता है, वो बिल्कुल प्रिटेंड करने की कोशिश करता है, जैसे ही वो चढ़ता है ना, वो रेज़र ब्लेड्स वो पूरी तरह से उसमें ना फंस जाता है, बिल्कुल ही फंस जाता है उसके अंदर और उसकी स्किन ब्लेड से पूरी तरह से कट जाती है। मतलब जैसे हम बोल सकते हैं इतनी बुरी तरह से कटती है ना, इमेजिन भी नहीं कर सकते, मतलब पूरी तरह से उसमें कुछ बचता नहीं, बिल्कुल फंस जाता है उन ताड़ियों से के अंदर। और गार्डनर बच्चे को बचाने की कोशिश करता है, तो जैसे ही वो बचाने की कोशिश करता है उस बच्चे का हाथ कट जाता है पूरी तरह से, ठीक है, कट जाता है। और जब हस्बैंड एंड वाइफ को पता चलता है कि भाई उसका बच्चा जो है उसमें ब्लेड के अंदर फंस चुका है, तो मतलब उनकी हालत पूरी तरह से ऐसी हो जाती है कि ये क्या हो गया, मतलब भाग भाग कर आते और बच्चे को खून से लथपथ शरीर को फिर उसमें से बड़ी मुश्किल से उसको एक भारी इक्विपमेंट के द्वारा, हैवी इक्विपमेंट से उसको बाहर निकाला जाता है। मतलब निकल कर वो भी क्या वापस आएगा, वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका था, उसके अंदर बिल्कुल ऐसे फंस जाता है वो। तो देखो ऐसे ये जो है चिल्ड्रन स्टोरी बनी थी। फिर राइटर कैसे सोच रहा होता है, ठीक है, नींद नहीं आ रही होती तो खुद को कैसे नरेटर जो है कैसे खुद को कहानी सुनाता है, फिर उसमें ऐसे ऐसे करके वो इमेजिन करता है। मतलब हमें यहाँ पे क्या देखने को मिला कि कितने सिक्योरिटी सिस्टम्स, मतलब कितना ही खुद को सिक्योर करने की कोशिश करते हैं और आखिर में उनका खुद का बच्चा ही उसमें फंस जाता है। बताओ जी, मतलब कई बार ये हो जाता है कि हम जैसे कहते हैं ना ज़्यादा सावधानी बरतना, सावधानी बरतना इट्स ओके, ठीक है, ज़्यादा अगर हम आ, मतलब केयरफुल होंगे तो फिर हाल ऐसा ही होगा, ठीक है। तो हमें इस यही सीखने को मिला है मोस्टली, और मतलब यही बताया हुआ है इसमें मेन तो कि ज़्यादा सिक्योरिटी सिस्टम उन्होंने लगवा लिया, मतलब इतना सिक्योर कर रहे थे, अब इतना सिक्योर किया कि उनका खुद का बच्चा ही उसमें, मतलब मैं क्या बताऊँ, मतलब पूरा ही ख़त्म हो चुका है वो। जब उसे बाहर निकाला हैवी इक्विपमेंट से तो क्या ही निकल के वापस आया होगा वो बाहर, ठीक है। जैसे ही वो गार्डनर उसे बचाने की कोशिश करता है तो उस बच्चे का हाथ ही कट जाता है। तो मतलब ऐसा होता है, यानी कि खुद को ज़्यादा ही केयरफुल, अपने घर को इतना सिक्योर करना चाहते थे कि खुद का बच्चा ही उन्होंने मरवा के रख दिया। दीवार पर चढ़ने की कोशिश करता है बिकॉज़ वो कहानी उसे सुनाई गई थी ना, तो वो खुद को ऐसे प्रिटेंड करने की कोशिश कर रहा था कि जैसे ही वो खुद, वही वो खुद ही एक ब्रेव प्रिंस है, ठीक है। तो इसी के साथ ही हमारी ये कहानी यहीं पर एंड हो जाती है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपके लिए यूज़फुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thanks for watching this video.